प्यारा क्वेश्चन है, ध्यान से सुनिएगा। आप यहां देखिए मैंने कुछ बलून्स लटकाए हुए हैं, ठीक है। ये छत हो गई और छत से लटका दिए बलून्स, ठीक है। थ्री बलून्स यहां पे हो गए, टू बलून्स यहां पे हो गए और फिर से थ्री बलून्स यहां पे हो गए, ठीक है। एनालाइज कीजिए सिचुएशन को कि यहां पे एक धागे से one two three, three balloons लटका दिए, फिर एक दूसरे धागे से वन टू दो बलून लटकाए और फिर एक और धागे से एक दो तीन, तीन बलून्स लटका दिए हैं, ठीक है। मुझे इनको फोड़ना है, बंदूक पकड़ी और यहां से डिस्काउंट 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 डिस्काउंट, मेरे को ये बलून्स जो हैं वो हिट करने हैं, है ना। सारे बलून्स मेरे को फोड़ देने हैं। अच्छा जी, एक भी बलून नहीं बचना चाहिए, ठीक है, लेकिन फोड़ने हैं एक खास अंदाज में। ध्यान से सुनना, मुझे पहले ये वाला बलून फोड़ना है, नीचे वाला, इसके बाद ही ऊपर वाला फोड़ सकता हूं और इसको फोड़ने के बाद ही ऊपर वाला फोड़ सकता हूं। उसी तरीके से डायरेक्ट इस बलून को फोड़ना अलाउड नहीं है, पहले मुझे ये बलून फोड़ना पड़ेगा फिर ही इसको फोड़ सकता हूं। और यहां पे भी मैं सीधा इसको नहीं फोड़ सकता, पहले सीधा इसको नहीं फोड़ सकता, पहले मुझे पहले ये फोड़ना पड़ेगा, फिर ये फोड़ सकता हूं, फिर ये फोड़ सकता हूं। तो ये तो समझ में आ गया कि एक स्ट्रिंग में बलून्स में नीचे से ऊपर की तरफ फोड़ने हैं मेरे को, नीचे से ऊपर की तरफ, ठीक है। अब क्वेश्चन ये है कि आठ के आठ बलून आपको फोड़ने हैं। देखिए अंग्रेजी में भी लिखा है एट बलून्स हैं आपके पास, ठीक है ना। और ये मेरे को क्या करने हैं, शॉर्ट करने हैं, वन एट ए टाइम, है ना, एक एक करके, है ना, डिस्काउंट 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 डिस्काउंट, ऐसे करके वन बाय वन मेरे को फोड़ने हैं, ठीक है। तो आ, अच्छा यहां पे लिखा है if no target can be shot until the targets below it have been shot. ये मैंने बता दिया कि कोई भी टारगेट शॉट नहीं होना चाहिए अगर उसके नीचे वाला टारगेट शॉट नहीं हुआ है तो, मतलब नीचे से ऊपर की तरफ फोड़ते हुए जाना है, ठीक है। सवाल में यह पूछा है बताओ कितने तरीकों से ऐसा किया जा सकता है, find the number of different ways in which they can be shot. कितने तरीकों से ऐसा कर सकते हो, ठीक है। आपको समझाने के लिए बताता हूं। जैसे एक तरीका यह हो सकता है कि पहले इसको फोड़ा, फिर इसको फोड़ा, फिर इसको फोड़ा, फिर इसको, फिर इसको, फिर इसको, फिर इसको, फिर इसको, ये एक तरीका हो गया, ठीक है सर। एक और तरीका दिखाता हूं आपको। आप ऐसा भी कर सकते हो कि पहले इसको फोड़ो, फिर इसको फोड़ो, फिर इसको फोड़ दो, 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 फिर इसको फोड़ दो। कर तो मैं नीचे से ऊपर ही रहा हूं ना, शॉट तो मैं नीचे से ऊपर ही मार रहा हूं ना, है ना। ये बात हमें समझनी है। ये दूसरा तरीका हो गया। ऐसा भी हो सकता है कि पहले आप ये फोड़ दो, दूसरा मूड कर जाए आपको ये फोड़ने का, फिर ये फोड़ दो, फिर ये फोड़ दो, फिर ये फोड़ दो, फिर ये फोड़ दो, फिर ये फोड़ के फिर ये फोड़ दो। ऐसे करते हुए इन एट बलून्स को फोड़ने के कई तरीके हैं। तो ये बात तो यहाँ पे समझ में आ गई ना कि एट बलून्स को फोड़ने के मेरे पास कई तरीके हैं, है ना। कंडीशन समझ में आ गई, नीचे से ऊपर फोड़ना है विद इन अ स्ट्रिंग, ठीक है। नंबर ऑफ वेज बताने हैं। मुझे लगता है क्वेश्चन मैंने आपको अच्छे से बता दिया है। अब आपको सोचना चाहिए कि कैसे इसको सॉल्व करें, कितने नंबर ऑफ वेज होंगे in which this task can be completed, वो आपको सोचना चाहिए। ठीक है सर, सोचेंगे सर। और यहां पे बच्चे सोच रहे होंगे कि यार ये बलून सेम कलर के हैं कि डिफरेंट कलर के हैं, ये सेम कलर के हों या डिफरेंट कलर के हों, आपके आंसर पे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। ये भी एक इंटरेस्टिंग बात है। जब आप इसको एनालाइज करें तो ये भी समझने की कोशिश कीजिएगा, सेम कलर हो या डिफरेंट कलर हो, आंसर पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। कॉपी पेन उठाइए, क्वेश्चन को लिखिए, डायग्राम को ड्रॉ कीजिए, सोचिए, चार पांच मिनट, दस मिनट, पंद्रह मिनट लगाइए, एनालाइज कीजिए सिचुएशन को। permutation एंड कॉम्बिनेशन का क्वेश्चन है, अगर आपने पी से अच्छे से सीखा है, ये प्रॉब्लम आपसे बनना चाहिए। नहीं बने तो देखना सोल्यूशन, टेंशन वाली बात नहीं है, अच्छा क्वेश्चन है, बट पहले आपकी ट्राई अच्छे से बनती है, ठीक है। उसके बाद फिर मैं सॉल्व करके दिखाऊंगा ही। सुनना जरा ध्यान से, मैं कुछ बातें कह रहा हूं, मेरी हर स्टेटमेंट यहां पे बहुत मीनिंगफुल है, ध्यान से सुनना। मैं आपको कह रहा हूं कि यार ये जो तीन बलून है ना, इनको ले लेते हैं अपन वाइट, ठीक है ना, आपको समझाने के लिए, ठीक है, है ना, आपको समझाने के लिए मैं इन तीन बलून्स को वाइट वाइट कर देता हूं, ठीक है। ये हो गए थ्री वाइट बलून्स, ठीक है। ये कर देता हूं, दो बलून कर दिए मैंने पिंक, ये दो बलून मैंने पिंक कर दिए और यहाँ पे ब्लू कर दिया इन तीन बलून्स को, ठीक है। ये मैंने थ्री ले लिए ब्लू बलून्स, ठीक है। अब जो है, अब मैं आपसे बोल रहा हूं मेरे पास क्या है, थ्री वाइट हैं, मेरे पास हैं थ्री वाइट, रुको जरा, मेरे पास हैं थ्री वाइट, मेरे पास हैं दो गुलाबी बोले तो पिंक, मेरे पास हैं थ्री ब्लू, मेरे पास हैं थ्री ब्लू, ठीक है। तो ये मेरे पास टोटल बलून्स हैं, है ना। टोटल मेरे पास एट बलून्स हो गए, टोटल मेरे पास एट बलून्स हो गए, ठीक है। अब मैं ये कहता हूं कि इन एट ऑब्जेक्ट्स को आप स्ट्रेट लाइन में कितने तरीकों से लिख सकते हो। आप बोलोगे सर इनको लिख सकते हैं eight factorial by three factorial, two factorial, three factorial ways में, ठीक है। इन एट ऑब्जेक्ट्स को आप इतने तरीकों से लिख सकते हो। मैं कहता हूं हर तरीका, ध्यान से सुनना, ये वाले स्टेटमेंट ही पूरे क्वेश्चन का गेम है।
इन एट ऑब्जेक्ट्स को आप इतने तरीकों से लिख सकते हो। अच्छा, इसको भी कैलकुलेट कर लेते हैं एक बार। इसको कैलकुलेट जब आप करोगे, eight into seven into six into five into four into three factorial, नीचे मेरा ये वाला जो थ्री फैक्टोरियल है इसको सिक्स लिख दिया, ये टू हो गया और ये थ्री फैक्टोरियल है ही, ये हो गया कैंसिल, सिक्स से सिक्स कैंसिल कर दिया, ये टू हो गया तो टेन, ये हो गया मेरा फाइव सिक्सटी, फाइव सिक्सटी आंसर आ गया। ठीक है, मैं ये कहता हूं कि एट बलून्स को आप स्ट्रेट लाइन में अरेंज करना हो, इतने तरीकों से अरेंज कर सकते हो। हर अरेंजमेंट, हर अरेंजमेंट फोड़ने का एक तरीका रिप्रेजेंट करती है। ये वाली लाइन से सवाल सॉल्व हो गया। ये जो लाइन मैं बोल रहा हूं, हर अरेंजमेंट इनको फोड़ने का एक ऑर्डर शो करती है, इनको फोड़ने का एक तरीका शो करती है। जैसे कि सुनना, अब जो बात बोल रहा हूं बहुत इंपॉर्टेंट है, सुनना बात को। जैसे कि आपने ये एक अरेंजमेंट लिख दी, अब इसकी बजाय अगर मैं एक और अरेंजमेंट लिख दूं, जैसे मैं लिख दूं व्हाइट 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 यहां लिख दूं, पिंक पिंक यहां लिख दूं, और जो ब्लू है ब्लू को लिख दिया, एक ब्लू यहां पे, एक ब्लू यहां पे और एक ब्लू यहां पे। ठीक है, मैंने इनको डिफरेंट अरेंजमेंट में लिख दिया। अगर मेरी ये अरेंजमेंट है तो पता है मैं कैसे फोड़ूंगा, इसके करस्पॉन्डिंग एक तरीका है फोड़ने का। मैं पहले क्या करूंगा, यहां पे अगर है तो सीन मैं ऐसे फोड़ूंगा, मैं पहले व्हाइट को फोड़ूंगा, फोड़ दिया, फिर व्हाइट को फोड़ूंगा, फोड़ दिया, फिर व्हाइट को फोड़ूंगा, फोड़ दिया, फिर पिंक को फोड़ूंगा, फोड़ दिया, फिर पिंक को फोड़ूंगा, फोड़ दिया, फिर ब्लू को फोड़ूंगा, फोड़ दिया, फिर ब्लू को फोड़ूंगा, फोड़ दिया, फिर ब्लू को फोड़ूंगा, फोड़ दिया। तो एक फोड़ने का तरीका एक अरेंजमेंट के थ्रू लिख दिया मैंने। अच्छा जी, अब दूसरे तरीके को दूसरी अरेंजमेंट के थ्रू लिख दिया मैंने। ये मेरा दूसरा अरेंजमेंट है। ब्लू को फोड़ा, ये लो जी फोड़ दिया, नीचे से ही फोड़ना है ना। व्हाइट को फोड़ा, फोड़ दिया, व्हाइट को फोड़ा, फोड़ दिया, पिंक को फोड़ा, फोड़ दिया, ब्लू को फोड़ा, फिर से फोड़ दिया, डब्ल्यू को फोड़ा, फोड़ दिया, पिंक को फोड़ा, फोड़ दिया, डब्ल्यू को फोड़ा, फोड़ दिया। ये लो, ये एक डिफरेंट अरेंजमेंट है जो फोड़ने के डिफरेंट तरीके को रिप्रेजेंट करती है। जितनी अरेंजमेंट बनेंगी फोड़ने के उतने ही तरीके बनेंगे। अरेंजमेंट कितनी बनी 560, फोड़ने के तरीके कितने 560। सवाल सॉल्व हो गया। यही तो पूछा था कितने तरीके हैं फोड़ने के, इन हाउ मेनी वेज इनको शॉर्ट कर सकते हैं हम लोग। 560 वेज से हम लोग शॉर्ट कर सकते हैं। सवाल में पूछा है find the tens digit of n, तो मेरा जो n है, n का जो टेंस डिजिट है वो मेरा सिक्स है, तो सिक्स इसका आंसर आ जाएगा। तो इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का अगर मेरे को आंसर लिखना है तो आंसर मेरा सिक्स आ जाएगा, क्योंकि क्वेश्चन में पूछा है कि टेंस डिजिट बताइए आप, तो टेंस डिजिट इसका क्या है, सिक्स है ना, यूनिट डिजिट, टेंस डिजिट और ये हंड्रेड, हंड्रेड जो डिजिट होता है वो, ठीक है।
आई होप आपको मजा आया होगा, ठीक है। कायदे से देखा जाए तो अलाइक ऑब्जेक्ट के permutation का क्वेश्चन है, अलाइक ऑब्जेक्ट्स को अरेंज करने के ऊपर सवाल बेस्ड है, अलाइक ऑब्जेक्ट के permutation का सवाल है, लेकिन सोल्व कैसे करना है, सिचुएशन के हिसाब से सोचना कैसे है, इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट सवाल है, JEE Advanced लेवल तक का सवाल है, jee Mains का टफ सवाल कभी पूछने का मन करेगा आ सकता है यहाँ पे, jee Advanced वाले इस सिचुएशन पे सवाल पूछ सकते हैं। इंपॉर्टेंट सिचुएशन है, ध्यान रखिएगा। Bye bye.